Hi friends, welcome back to Udcra football prediction. तो आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है यूएफा चैम्पियंस लीग का match between Liverpool and Real Madrid. ये मैच राउंड ऑफ 16 का मैच है और ये टू लेग्स में खेला जाएगा। पहला लेग आज है जो कि लिवरपूल और लिवरपूल के होम ग्राउंड एनफील्ड पे खेला जाएगा। लिवरपूल के रीसेंट फॉर्म की बात करें तो आप देख सकते हैं लास्ट के दो मैचेस ये लोग जीत के आ रहे हैं with clean sheet, one against Liverpool and then one against Newcastle United. And Real Madrid की बात की जाए तो लास्ट के दो मैचेस ये भी जीत के आ रहे हैं। इनफैक्ट इससे पहले ये क्लब वर्ल्ड चैम्पियनशिप में थे जहां पर उन्होंने डोमिनेट किया। वो वाजिब सी बात है because जो क्लब्स सामने थे वो रियल मैड्रिड की क्लास के नहीं थे। तो काफ़ी अच्छा मैच देखने को मिल सकता है आज, क्योंकि आज मैच एनफील्ड पे है तो थोड़ा सा I think match balance में रहेगा, कोई एक फेवरेट नहीं हो सकता। मोस्ट प्रोबेबली जो स्कोर लाइन आपको देखने को मिले वो मे बी हो सकती है ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ठीक है, इस तरह की स्कोर लाइन आपको देखने को मिल सकती है। तो आइए दोनों टीम्स का लाइनअप देख लेते हैं क्या रहने वाला है आज के मैच में। सबसे पहले बात कर लेते हैं इंजरीज़ की। तो लिवरपूल की तरफ से डियाज़ लॉन्ग टर्म इंजरी हैं, ये तो काफ़ी टाइम से नहीं खेले हैं। Then Thiago भी इंजर्ड हैं, ये भी स्टार्ट नहीं करेंगे। I think ये एक बड़ा लॉस है लिवरपूल के लिए because then आज इनको इनकी जगह बचसैटिक या किसी न्यू कमर को स्टार्ट देना पड़ेगा। रियल मैड्रिड की बात की जाए तो इनके भी तीन तो क्लियरली आउट हैं, Tchouameni, Toni Kroos and Mendy. Toni Kroos एक काफ़ी बड़ा लॉस है इनके लिए because ये इनके मिडफील्ड माइस्ट्रो हैं, पूरा मिडफील्ड चलाते हैं, सेट पीसेस लेते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। Then Benzema भी आज डाउटफुल है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आज इन्हें स्टार्ट मिलेगा, ठीक है, क्योंकि मैच की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, तो I think इन्हें स्टार्ट दिया जाएगा। तो लाइनअप्स की बात की जाए तो पहले बात कर लेते हैं लिवरपूल होम Team की। तो इनके जो स्ट्राइकर होंगे वो रहेंगे कोडी गैक्पो। कोडी गैक्पो की बात की जाए तो रिसेंटली इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंसेस दिए हैं, लास्ट दो मैचेस में इन्होंने गोल मारे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं against Everton and against Newcastle United. तो इनका फॉर्म अच्छा है और I think ये आज डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम ये है कि आज जिन प्लेयर्स के सामने ये आएंगे, अगर आप सेंट्रल डिफेंडर्स देखें तो वो हैं Antonio Rudiger and Eder Militao. ये दोनों ही बहुत ही शानदार डिफेंडर्स हैं एंड I think ये दोनों इनको रोकने में कामयाब रहेंगे। तो कोडी गैक्पो को मैं आज ड्रॉप करके चलूँगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं लेफ्ट विंग पे डार्विन नूनेज। डार्विन नूनेज भी रिसेंटली काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। इन्होंने लास्ट के दो मैचेस में आप जैसा देख सकते हैं एक गोल मारा है, एक असिस्ट किया है, तो फॉर्म अच्छा है इनका।
और ये टोटल सत्रह मैचेस इस सीज़न खेले हैं जिसमें इन्होंने छः गोल मारे हैं और तीन असिस्ट किए हैं प्रीमियर लीग में ऑब्वियसली। तो सीज़न इनका अच्छा जा रहा है, परफॉर्मेंसेस अच्छे हैं। और आज जिस प्लेयर के सामने आएंगे वो है डैनियल कार्वाहाल, ठीक है, नंबर दो, ये जो आप देख रहे हैं। ये बंदा अटैकिंगली तो काफ़ी अच्छा है बट डिफेंसिवली उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो I think Darwin Nunez आज इनको छकाने में कामयाब होंगे और आज डार्विन नूनेज कुछ कर सकते हैं। सिलेक्शन परसेंटेज कम रहेगा डार्विन नूनेज का, ठीक है। इनकी जगह लोग विनीशियस जूनियर को लेकर आएंगे जो कि काफ़ी सेफ पिक है, ठीक है। मैं डार्विन नूनेज को पिक करूंगा अपनी Team में। Then आप देखेंगे मोहम्मद साला अमेजिंग फॉर्म में है, अमेजिंग प्लेयर है, फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर है, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बेस्ट चॉइस है ये। Then midfield में आप देखेंगे बटसेटिक, ये यंग प्लेयर हैं, अभी रिसेंटली लास्ट के तीन मैचेस में आप देखेंगे तो फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, तो इनको भी मैं ड्रॉप करके ही चलूँगा। Then Fabinho उतना अच्छा फॉर्म नहीं है जितना लास्ट सीज़न था इनका, तो I think और मोस्टली टैकल इंटरसेप्शन पासेस के ही पॉइंट देंगे, एज सच गोल थ्रेट नहीं है, तो इनको भी मैं ड्रॉप ही करूँगा। सिलेक्शन परसेंटेज भी इनका कम ही रहेगा। Then Jordan Henderson की बात करें तो इनका फॉर्म इंप्रूव हो रहा है धीरे धीरे और डिफेंसिवली ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो अगर आपको किसी डिफेंसिव पॉइंट्स के किसी प्लेयर के लिए जाना है तो आप इसके लिए जा सकते हैं, ये आपको बीस से पच्चीस पॉइंट दे के जाएगा आराम से। Then defence की बात करें तो लेफ्ट बैक होंगे एंड्रू रॉबर्टसन, जो कि बहुत ज़्यादा चांसेस क्रिएट करते हैं, फॉर्म भी इनका बहुत शानदार चल रहा है, तो इनको हम बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे अपनी Team से। Then Virgil van Dijk, अभी रिसेंटली वापसी करी है इन्होंने इंजरी से, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे आज के मैच में। Then Joel Matip, as such बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है इस सीज़न इनका और थोड़ा सा मिक्स्ड फॉर्म रहा है इनका, तो मैं इनको ड्रॉप करके ही चलूँगा। ट्रेंट अलेक्जेंडर आर्नोल्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं आज के मैच में और फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, सारे सेट पीसेस लेते हैं, कॉर्नर्स लेते हैं, फ्री किक्स लेते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको हंड्रेड परसेंट पिक करेंगे हम। Then goalkeeper होंगे एलिसन। तो लिवरपूल से जो प्लेयर हम पिक करेंगे अपनी Team में वो कौन कौन से होंगे, आइए देख लेते हैं। देखिए स्ट्राइकर में मैं साला और नूनेज़ को पिक करने वाला हूँ। आप चाहें तो नूनेज़ की जगह विनीशियस जूनियर को पिक कर सकते हैं, he is a very safe option. Then मैं मिडफील्ड में पिक करूँगा फ्रॉम लिवरपूल। मिडफील्ड में मैं किसी को भी पिक नहीं कर रहा हूँ एक्चुअली, ठीक है। Then मैं सीधे जाऊँगा डिफेंस में। डिफेंस में अलेक्जेंडर मेरी Team में रहेंगे, ठीक है। Then Robertson भी मेरी Team में रहेंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। एंड वन मोर प्लेयर मैं पिक करूँगा इनका, जो कि होंगे वैन डाइक, ठीक है। तो ये पांच प्लेयर मैं पिक करके चलूँगा।
देन बात की जाए रियाल मैड्रिड की, तो रियाल मैड्रिड का लाइनअप कुछ इस तरीके से रहने वाला है। इनके स्ट्राइकर रहेंगे करीम बेंजेमा, जो कि बहुत ही शानदार फॉर्म में है और बहुत ही शानदार प्लेयर है। मतलब इस प्लेयर के बारे में ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, इसके स्टैट्स ही आपको बता देंगे। देखिए इस सीज़न ला लीगा में इसने I think around तेरह मैचेस में ग्यारह गोल मारे हैं, तीन असिस्ट किए हैं। की पास बहुत अच्छा है, टू पॉइंट फाइव खूब चांसेस क्रिएट करते हैं, पासेस भी बहुत करते हैं। फॉर अ स्ट्राइकर इसका मतलब है कि ये काफ़ी मिडफील्ड में आते हैं और गेम भी बनाते हैं। तो आई थिंक बहुत अच्छी चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टनसी की आज के मैच के लिए, इन्हें हम ज़रूर पिक करेंगे अपनी Team में। देन बात की जाए वेलवार्डे की, तो वेलवार्डे भी बहुत शानदार फॉर्म में चल रहे हैं, ठीक है। इनको भी हम बिल्कुल ड्रॉप नहीं करेंगे, बहुत चांसेस क्रिएट करते हैं ये, और आप देख सकते हैं कितने गोल मारे हैं इन्होंने लास्ट चार मैचेस में, तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, ठीक है। ये हमारी Team में हंड्रेड परसेंट रहेंगे, चाहे कितना भी सिलेक्शन परसेंटेज हो इनका। देन आपको देखेंगे लेफ्ट मिडफील्ड में डैनी कैबेलॉस। डैनी कैबेलॉस अटैकिंगली अच्छे हैं, डिफेंसिवली मैं उतना अच्छा नहीं कहूँगा इन्हें, ठीक है। तो अगर आपको लगता है ये असिस्ट असिस्ट कर सकते हैं या गोल मार सकते हैं तो आप इन्हें पिक करिएगा, मैं इन्हें पिक नहीं कर रहा हूँ। देन कामाविंगा की बात की जाए तो ये मिडफील्ड में बहुत ही शानदार हैं और उनका फॉर्म भी बहुत अच्छा है इस वक्त। टैकल, इंटरसेप्शन, पासेस के अच्छे खासे पॉइंट देखे जा सकते हैं और हो सकता है पूरे नाइन्टी मिनट्स खेलें, तो मैं इन्हें पिक करके चल रहा हूँ। सिलेक्शन परसेंटेज अभी तो कम है इनका, बट मे बी लाइनअप्स के बाद बढ़ेगा। देन लूका मॉड्रिच की बात की जाए, then again very good player, और आज जिस प्लेयर के सामने आएंगे जो कि है बजसेटिक, अगर यही स्टार्ट करता है तो तो आई थिंक लूका मॉड्रिच आज बजसेटिक को एक लेसन देने वाले हैं फुटबॉल में, तो देख लीजिएगा आप, लूका मॉड्रिच मेरी Team में हंड्रेड परसेंट रहेंगे। देन डिफेंस में आते हैं तो लेफ्ट बैक पे होंगे डेविड अलाबा, जो कि बहुत ही शानदार डिफेंडर हैं। देन दो सेंटर बैक होंगे Antonio Rudiger, Eder Militao. Antonio Rudiger का थोड़ा सा फॉर्म डिप हुआ है रिसेंटली, ठीक है, बट बहुत शानदार डिफेंडर हैं, हेडर से गोल गोल कभी भी मार सकते हैं। Eder Militao one of my favourite defenders, ठीक है, बहुत ज़्यादा टैकल इंटरसेप्शन करते हैं, पासेस करते हैं और गोल थ्रेट भी रहते हैं, तो इनको मैं ज़रूर पिक करूँगा अपनी Team में, ठीक है। देन बचते हैं गोलकीपर, तो गोलकीपर मैं पिक करूँगा कोर्टुआ को, क्योंकि इनका जो सेव्स पर गेम है वो बहुत हाई है और पेनल्टीज़ भी बहुत ज़्यादा सेव करते हैं ये in comparison to other goalkeepers. तो अभी के लिए जो मेरी Team होगी वो कुछ इस तरीके से होगी। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो सेफ कैप्टन होंगे बेंजेमा, बट मैं अपना कैप्टन बना रहा हूँ साला को और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ बेंजेमा को। आप इसको रिवर्स कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट वो ज़्यादा सेफ हो जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए जो हमारी Team है वो कुछ इस तरीके से है। बाकी लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं क्या चेंजेस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम भी अपनी Team में चेंजेस करेंगे। तो उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दी जाएगी। और अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं या आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले जाके चैनल सब्सक्राइब करें।
चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे बेल आइकन के पास आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई देगा। देन आपको बेल आइकन पर प्रेस करके नोटिफिकेशंस को ऑल कर देना है। और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको बेल आइकन के जस्ट ऊपर मोर दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। देन आपको नीचे दिखाई देगा join our official Telegram channel, वहाँ मोर को फिर से प्रेस करें, लिंक दिख जाएगा, उस लिंक के थ्रू आप हमारे चैनल से जुड़ जाएँ। डायरेक्ट सर्च करके ना जुड़ें, इस लिंक के थ्रू ही जुड़ें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।